अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोहम्मद राशिद, आपका होस्ट AUK station पे आप सबको welcome करता हूँ। शुरू करते हैं आज का टॉपिक, तो चले आए। जैसे कि आपको आज के इस एपिसोड के टाइटल से ही पता चल गया होगा कि हम किस टॉपिक पर बात करने वाले हैं, तो इंशाल्लाह इस पे हम डिटेल से बात करेंगे। तो जैसे मैंने आपको पहले बताया था कि हम एक क्रॉप को सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद उसको कंटिन्यू करेंगे, तो उसको इंशाल्लाह उसकी आज पहली एपिसोड है, हम प्याज पे बात करना चाह रहे हैं। तो जैसे आप सब दोस्तों को पता है, उम्मीद करता हूँ बहुत सारे दोस्तों को इसमें पता भी होगा, तो जिनको नहीं पता उनके लिए इन्फॉर्मेशन है, जिनको पता है उनके लिए भी एक इन्फॉर्मेशन ही है, उनको शायद कुछ नया मिल जाए आज के टॉपिक में। आज हम प्याज की सोइंग के बारे में बात करेंगे कि सोइंग कब स्टार्ट होती है, पाकिस्तान में प्याज कब से कब तक लगता है और कौन कौन सी वैरायटीज़ काश्त की जाती हैं। तो प्याज हर घर की ज़रूरत है, हर किचन की ज़रूरत है, और मेरा ख्याल है अगर हम प्याज को किचन में से निकाल दें तो किचन अधूरा हो जाएगा। तो जैसे किचन की ये बहुत बड़ी ज़रूरत है आज के इस टाइम में, इस दौर में, ये ऐसे समझ लें कि जैसे प्याज की जो सोइंग है वो फार्मर, जो वेजिटेबल फार्मर्स हैं उनके लिए भी किसी कैश क्रॉप से कम नहीं है। जो फार्मर्स प्याज को लगाते हैं उनको पता है उसके बेनिफिट्स का, उसके आउटपुट का। जो बड़े फार्मर्स हैं, जो जिसे कहते हैं मुंजी और कणक लगाने वाले लोग हैं, या गंदम या चावल लगाने वाले लोग जिसे कहते हैं, वो एज सच मतलब खैर 6 महीने की क्रॉप लगा के उसके बाद टू the end उन्हें जो मिलता है वो इतना सेटिस्फैक्ट्री नहीं होता। प्याज के फार्मर्स मैं आपको बिल्कुल एंड में जाके बताऊंगा कि एक फार्मर एक प्याज की फसल से कितनी आमदन जनरेट करता है। तो जो नहीं लगाते उनके लिए बहुत अच्छा है, वो इससे इंशाल्लाह इंफॉर्मेशन हासिल करें और प्याज की सोइंग में आए। मेरा ख्याल है प्याज एक अच्छी फसल है, तो इंशाल्लाह इस पर स्टार्ट करते हैं। प्याज रबी क्रॉप्स में आती है। मेजर मैं अगर बात करूं ओवरऑल पाकिस्तान में, तो मेजर जो हमारे इलाके हैं पाकिस्तान में थ्रू आउट वो रबी क्रॉप्स में काश्त की जाती है ये। और इससे कुछ जो लोअर जो जैसे कि समझ लें सिंध के कुछ इलाके हैं जहाँ पे, और या पंजाब में अब थोड़ा सा कंसेप्ट इसका जनरेट हो रहा है कुछ अरसे से, लेकिन वो इतना वो नहीं है, पॉपुलर नहीं है। उसकी कुछ रीजंस हैं, उसमें बाद में बात करूँगा। तो कुछ इलाकों में से लेट खरीफ में भी काश्त किया जाता है। तो अब जिन भाइयों को रबी और लेट खरीफ का नहीं पता, उनके लिए मैंने पहले बताया था कि ये चैनल उन भाइयों के लिए भी है जो agriculture स्टडीज़ कर रहे हैं, उनके लिए बहुत इन्फॉर्मेशन है इसमें। अगर सपोज़ आपसे कोई प्याज के बारे में पूछता है कि आपने प्याज कब काश्त करना है, तो आपको पता होना चाहिए कि आपको कब काश्त करना है। अब मैं अगर रबी और लेट खरीफ की बात करूँ तो बहुत सारे लोगों को शायद ये भी नहीं पता कि लेट खरीफ और रबी का क्या मतलब है। रबी देखिए, जब आप अक्टूबर की काश्त करते हैं तो ये समझ लें कि आप रबी की काश्त कर रहे हैं। अब ये काश्त नहीं है, ये एक्चुअली आप नर्सरी की सोइंग शुरू कर रहे हैं अक्टूबर में। हमारे पाकिस्तान में मेजर इलाकों में जो प्याज की जो नर्सरी की सोइंग स्टार्ट होती है वो होती है अक्टूबर की, और अक्टूबर में इसकी जो है ना सोइंग स्टार्ट हो जाती है और पनीरियाँ लगाना लोग शुरू कर देते हैं। ट्रांसप्लांटेशन बात का चैप्टर है, मैं बाद में बताऊंगा। इसके अलावा जो लेट खरीफ की जो सोइंग है वो होती है जी जनाब जुलाई और अगस्त में। अच्छा, मैं बात कर रहा था कि लेट खरीफ कौन से इलाके हैं। इसमें मेजर जो इलाके हैं वो लोअर सिंध आता है। जो लोअर सिंध का जितनी भी बेल्ट है, आप ये समझ लें कि जो लेट खरीफ की जो काश्त है वो लोअर सिंध के इलाके में होती है। आप लोअर सिंध की बहुत बड़ी बेल्ट है, आप उसको देख सकते हैं जहाँ प्याज की काश्त होती है, वहाँ वो लोग जुलाई और अगस्त की सोइंग करते हैं। यही कॉन्सेप्ट कुछ पंजाब के इलाके से फॉलो कर रहे हैं और वहाँ से वो लोग भी बहुत अच्छी अर्निंग कर रहे हैं, क्योंकि जब भी आप किसी क्रॉप को उसके टाइम से अर्ली लेने की कोशिश करते हैं तो उसमें रिस्क तो डेफिनेटली बहुत ज़्यादा होते हैं, लेकिन ये है कि जितना रिस्क होता है उतना रिस्क भी होता है। तो ये मैं इसके बारे में भी आपको थोड़ी बहुत गाइडलाइन दूंगा, बल्कि मैं कुछ वीडियोस आपको कुछ और भाइयों की शेयर करूंगा। मैं शायद वीडियो के साथ में लिंक भी कर दूं, आपको उनकी वीडियोस से भी अंदाज़ा हो जाएगा कि वो कैसे सोइंग करते हैं, वो कौन सी वैरायटीज़ को सो किया जाता है। अच्छा, ये तो हो गई सोइंग की टाइमिंग। इसके बाद जो मेजर जो हमारी वैरायटीज़ जो ओपी में काश्त होती है वो कौन सी है, जो हम ज़्यादा नोन वैरायटीज़ हैं। उसमें देखिए केपी की बेल्ट में और अब तो पंजाब में भी माशाल्लाह एक वैरायटी है जो केपी की बहुत मशहूर है, खैबर पख्तूनख्वा में वो बहुत काश्त की जाती है, ओपी वैरायटी है, उसे स्वात वन कहा जाता है। स्वात वन ये समझ लें कि अर्ली तो नहीं, लेट में थोड़ी सी अर्ली आ जाती है। और दूसरी जो वैरायटी है वो है नसरपुरी, और तीसरी जो वैरायटी है वो है फुलकारा। नसरपुरी और फुलकारा जो है ना, ये सिंध की वैरायटीज़ हैं, ये वहाँ ज़्यादा लोग इसे प्रेफर करते हैं काश्त करना। केपी में इसकी सोइंग नहीं होती, पंजाब में कुछ इलाकों में इसको सो किया जाता है। और जो मैं आपको बात कर रहा था कि लोअर पंजाब में जो वैरायटी काश्त की जाती है वो भी नसरपुरी है, ज़्यादा नसरपुरी काश्त की जाती है, नसरपुरी को पसंद किया जाता है। उसका प्याज खूबसूरत है और उसकी जो है ना ये समझ लें कि स्टोरिंग कैपेसिटी अच्छी है। उसको जब आप बाद में ड्राई होने के बाद फ्रूट, तो उसकी स्टोरिंग बहुत अच्छी है, तो लोग उसको पसंद करते हैं नसरपुरी को लगाना। तो ये ओपी की वैरायटीज़ हो गई जो काश्त की जाती है। इसके अलावा इंडिया से बहुत कुछ आता है जो पाकिस्तान में काश्त होता है, और उसमें भी सेम ऐसी ही वैरायटीज़ आती हैं जैसी नसरपुरी और फुलकारा टाइप की वैरायटीज़ आती हैं। वाइट अनियंस में बहुत है, जैसे येलो onion भी कहा जाता है, वो भी लोग काश्त करते हैं, लेकिन ये कम पैमाने पे होती है। मेजर जो काश्त होती है, जो पाकिस्तान की बड़ी बेल्ट्स और बहुत ज़्यादा काश्त होती है जिनकी, वो समझ लें कि वो आप नसरपुरी, फुलकारा, ये बड़े पैमाने पे बहुत काश्त होती है। उसके बाद स्वातवन बहुत काश्त होती है। अब अगर मैं बात करूं हाइब्रिड्स की, <clears throat> तो हाइब्रिड्स में बहुत सारी वैरायटीज़ हैं। अब मैं उसकी डिटेल में नहीं जाऊंगा, मैं आपको स्टेप टू स्टेप जो है ना स्टार्ट करूंगा। उसके बारे में मैं बाद में बताऊंगा कि कौन सी वैरायटीज़ काश्त होती हैं। लेकिन हाइब्रिड की बहुत बड़ी मिकदार काश्त होती है अक्टूबर की सोइंग में। और ये समझ लें कि अक्टूबर में जब लोग काश्त करना शुरू करते हैं तो जो लोग हाइब्रिड की काश्त को समझते हैं, जो हाइब्रिड काश्त करते हैं, onion हाइब्रिड काश्त करते हैं, उसे मुख्तलिफ़ तरीक़ों से काश्त करते हैं। <clears throat> मैंने ड्रिप इरिगेशन की काश्त देखी है, <clears throat> मल्चिंग पे काश्त की जाती है। अच्छा, इसको अच्छा, असल में ना इसका मेन मकसद जो है ना अर्ली लेने का मकसद है इसका। हाइब्रिड जितनी भी वैरायटीज़ हैं उसमें से चंद ऐसी हैं जो लेट में आती हैं, मेच्योर होती हैं। लेकिन अब जो इस वक्त की मार्केट की जो किंग वैरायटीज़ हैं, जो जिन्हें पसंद किया जाता है, जैसे ये समझ लें कि मार्केट में बहुत ज़्यादा लोग डिमांड कर रहे हैं उन वैरायटीज़ की, तो वो हाइब्रिड वैरायटीज़ हैं। और उसमें चंद ऐसी वैरायटीज़ हैं जो बहुत मशहूर हैं, जो फार्मर्स के तबके वाले लोग हैं जो onion की काश्त करते हैं, डेफिनेटली उन लोगों को उनके नाम्स का पता भी होगा। मैं नाम बाद में बताऊंगा, फिर मैं इंशाल्लाह उसमें आपको कैटेगराइज करूंगा जो टॉप पे कौन सी हैं, किन रीज़न के बेसिस पे वो टॉप पे हैं, ठीक है। तो हाइब्रिड की काश्त बहुत ज़्यादा होती है और हाइब्रिड की मेन वजह भी काश्त करने की यही है, एक तो वो अर्ली है, अर्ली आती है, अर्ली मेच्योरिटी होती है उनकी, और ये समझ लें कि और उनकी प्रोडक्शन बहुत अखीर है, अखीर में कहूँगा, जैसे कहते हैं ना आउटस्टैंडिंग प्रोडक्शन। तो आप यील्ड जब आप उनसे लेते हैं और आपको उसका आउटपुट जब मिलता है तो फिर लोग हाइब्रिड को प्रेफर करते हैं। जो लोग हाइब्रिड समझते हैं वो हाइब्रिड की तरफ जाते हैं। तो आज का टॉपिक सिर्फ यहीं तक था। तो इसमें हमने दो बातें सीखी हैं, एक कि प्याज की हम काश्त कब करेंगे और दूसरा उसकी सोइंग कब से स्टार्ट होती है, किन इलाकों में होती है। दूसरा हाइब्रिड क्यों ज़्यादा काश्त किया जाता है, उसकी एक भी रीज़न मैंने आपको बता दी कि अर्ली, और इस वक्त की गेम ही सारी अर्ली की है जनाब। अगर आपने मार्केट में शेयर लेना है तो आपको अर्ली आना पड़ेगा। जितना जल्दी आप मार्केट में पहुंच जाएंगे, जितना जल्दी आपका फ्रूट आ जाएगा, उतना आप पैसे जल्दी कमा लेंगे। तो इस पर भी इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे। और हाइब्रिड की मेन काश्त यही है। उसके बाद जो काश्त होती है मुख्तलिफ ओपीस की, उसमें जो सरफहरिस्त है उनमें नसरपुरी, फुलकारा और स्वातवा। तो उम्मीद करता हूँ जो मैंने इन्फॉर्मेशन आपको दी है ये आपके किसी काम आएगी। और मैं इंशाल्लाह, मेरा ये मकसद यही है कि आप लोगों को कोई फ़ायदा हो जाए, वो फ़ायदा जो ताहयात आप लोगों को कुछ ना कुछ फ़ायदा देता रहे। मेरा अल्लाह जन्नत सवाब देगा। Thank you so much. दुआओं में याद रखिए। अस्सलाम वालेकुम।